एक ऐसी कॉलोनी की तस्वीर दिखाते हैं जिसे देखकर आप कह उठेंगे कि वाकई ये तो नर्क से भरी जिंदगी जी रहे हैं। बरनाला के रामगढ़िया के वार्ड नंबर चार और बारह के लोगों की नर्क भरी जिंदगी का कारण है कॉलोनी में फैली गंदगी और सीवरेज के ओवरफ्लो वाला पानी, उससे लबालब भरी पड़ी सड़कें, जहां से गुजरने में लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। हालात ये हो चुके हैं कि पिछले कई दिनों से कॉलोनी के लोग अधिकारियों के चक्कर भी काट रहे हैं, लेकिन इस तरफ कोई ध्यान नहीं दे रहा है। यही नहीं बल्कि इस कॉलोनी में लोगों को पीने के लिए साफ पानी भी नहीं मिल पा रहा है। सरकार की नजरअंदाजगी का शिकार हो रहे कॉलोनी के लोगों ने सरकार के खिलाफ अब नारेबाजी करनी भी शुरू कर दी है। हालांकि इस बाबत जब यहां के लोगों ने कांग्रेस पार्षद से बात की तो फिर उन्होंने साफ कह दिया कि उन्होंने आम आदमी पार्टी को वोट डाली है तो वो आप विधायक से ही काम करवाएं।
ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੈ ਜੀ, ਸਾਡੀ ਗਲੀ 'ਚ ਪਾਣੀ ਖੜਦਾ, ਹਫਤਾ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਗਲੀ 'ਚ ਪਾਣੀ ਖੜੇ ਨੂੰ, ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਾਡੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੁਣਵਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰੀ ਗੀ। ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਮਿੰਨਤਾਂ ਕਰਦੇ ਆ। ਨੇੜੇ ਰਾਮਗੜੀਆ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੇ ਲਵੇ ਤਿੰਨ ਨੰਬਰ ਗਲੀ ਆ, ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਬਿਮਾਰ ਪਏ ਆ, ਘਰ ਘਰ ਜਾ।
चलिए बरनाला से हमारे संवाददाता राजेश हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। राजेश, रामगढ़िया इलाके में लोगों का जो जीवन है वो धरती पर भी नर्क समान ही बना हुआ है, क्योंकि कई सारी परेशानियों से रोजाना उन्हें दो चार होना पड़ता है, लेकिन जिम्मेदार इस ओर कुछ ध्यान नहीं दे रहे।
जी बिल्कुल साक्षी, जो ये रामगढ़िया रोड के लोग हैं पिछले सात आठ साल से ये नरक की जिंदगी जी रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो सीवरेज का गंदा पानी हर टाइम इनके घरों में खड़ा रहता है, सड़कों पर खड़ा रहता है, और तो और जो साक्षी इनके पीने वाला पानी है उसमें भी ये सीवरेज का पानी मिक्स हो रहा है, जिस वजह से ये लोग यहाँ पे रोज बीमार हो रहे हैं।
जी
और अभी अभी मुझे पता लगा है कि आज करीब बारह एक बजे के करीब एक जो नौजवान है उसकी डेथ इसी वजह से हो गई थी, क्योंकि गंदा पानी पीने की वजह से उसके पेट में इन्फेक्शन बढ़ी, इन्फेक्शन बढ़ने के कारण उस लड़के की जो मृत्यु हो गई है। हमारे साथ यहाँ पे कुछ जो मोहल्ला के निवासी हैं, रामगढ़िया रोड के निवासी हैं, आ, आ, मैं आपकी उनसे बात करवाने की कोशिश करूंगा आ, कि कैसे ये लोग नरक से भी बदतर जिंदगी जी रहे हैं।
हम्म
जी साक्षी।
जी जी राजेश, आप पूछिए उनसे, बात कीजिए कि किन किन समस्याओं से उन्हें रोजाना दो चार होना पड़ता है और कब कितनी बार वो जिम्मेदारों की चौखट पर दरवाजा खटखटा चुके हैं, लेकिन क्या उन्हें कोई आश्वासन नहीं दिया जाता, क्यों उनकी समस्याएं दूर नहीं की जाती और क्या कहकर उन्हें वापस लौटा दिया जाता है?
ਜੀ ਜੀ ਸਾક્ષੀ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਜੀ ਤੁਹਾਡਾ?
ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਜੀ।
ਬਲਵੰਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਸਮੱਸਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਲੀਡਰ ਕੋਲੇ ਜਾਂ ਅਫਸਰ ਕੋਲ ਜਾ ਕੇ ਆਏ ਔਰ ਕੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ,
ਅਸੀਂ ਜੀ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤਾਂ ਐਮਸੀ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਐਮਸੀ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਐਮਸੀ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰੀ ਕਹਿ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂਗੇ ਵੀ ਇਸ ਦਾ ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੱਲ ਕੱਢ ਦਿਓ, ਪ੍ਰੋਪਰ ਹੱਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ 6-7 ਸਾਲ ਤੋਂ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈਗੀ ਹੈਗੀ ਵੀ ਅ, ਬਸ ਕਹਿਣਾ ਕੀ ਹੈ ਜੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਪ ਝਾੜੂ ਨੂੰ ਜਿਤਾਇਆਗਾ, ਝਾੜੂ ਵਾਲੇ ਤੋਂ ਵੀ ਉਹ ਤੋਂ ਕਰਵਾ ਲਓ ਕੰਮ।
ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਜੀ?
ਇਹ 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 ਗੰਦਾ ਜਮਾ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਹੀ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੂਟੀ ਚੋਂ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ ਜੀ।
ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ 'ਚ ਗਲਾਸ ਫੇਸ ਕਿਵੇਂ ਹੈ ਜੀ
ਇਸ ਵੇਲੇ ਜਮਾ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਸਾਡੀ ਇਹ- ਇਹੀ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਤੋਂ ਮੰਗ ਹੈਗੀ ਵੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈਗਾ, ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਕੰਮ ਵੀ ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਤੇ ਟੂਟੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਸਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਜੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਫੈਲਦੀ ਵੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਹੋਊਗਾ।
ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਲੜਕੀ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਿਵੇਂ ਉਸ ਲੜਕੀ ਦੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ?
ਉਹਦੀ ਪਾਣੀ ਪਾਣੀ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਡੈਥ ਹੋਈ ਹੈ ਜੀ। ਪਾਣੀ ਮਤਲਬ ਗੰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਉਹਦੇ ਪੇਟ 'ਚ ਇਨਫੈਕਸ਼ਨ ਹੋ ਗਈ, ਡਾਕਟਰਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਰੀਦਕੋਟ ਰੈਫਰ ਕਰਤਾ, ਜਾਂਦੇ ਰਸਤੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਡੈਥ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜੀ।
सो आप देख सकते हैं साक्षी, जो पानी है कितना गंदा है, जिसको देखने को दिल नहीं कर रहा है, ये लोग इस पानी का सेवन कर रहे हैं।
जी। तो चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया राजेश आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए।